जैसरी राम दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बर फिर से हमारे यूटूब चैनल एसोई भक्तिय अड्डा में मेरे प्रिये फ्रेंड्स आज हम बात करते हैं बैसाक आमवश्या दोहजर तेईस बैसाक आमवश्या कब हैं जाने इस दिन का महत करें ए उपाय मिलेगी ग्रह दोस्ते मुक्ति दोस्तों हम बात कर रहे हैं सूर ग्रहर के दोरान बैसाक आमवश्या कब पड़ेगी तो आई हम बात करते हैं इस छोटे से वीडियो के मार्धम से बैसाक आमवस्या के हिंदू महिने में आने वाली आमवस्या का दिन है जो आमतोर पर अप्रेल या मई में होती है यह दिन हिंदू धर्म और बैदिक जोतिस में बहुत महत रखता है क्योंकि यह बैसाक के नई चंद्र महिने की सुरुआत का प्रितीक है बैसाक आमवस्या के दोरान कुछ अनुष्ठानों को करने से ब्यक्ति को आध्यात्मिक और भोते कलाब मिलता है साथ भी पित्रों को सुक की प्राप्ति होती है उनका आसिरवाद लेने के लिए पूजा करने के लिए सुब दिन माना गया है जानिये बैसाक आमवस्या दोहजर्द से इस कभ है क्या है इसकी पूजा बिदी और इसनांदहान का मात तो दोस्तों कमेंट में हमें जैसरी राम जरूर लिखिएगा आईए फ्रेंट्स अब हम बात करते हैं बैसाक आमवस्या कुछ अनुष्ठान करने से ग्रहों के बुरे प्रभाव दूर होते हैं बैदक जोतिस में बैसाक आमवस्या का ब्यक्ति की कुर्णिली पर गहरा प्रभाव होता है साथ ही इस दिन कुछ अनुष्ठानों को करने से ग्रहों के बुरे प्रवाओं को दूर करने और जीबन में सकरात्मक बदलाव लाने में मदद मिल सकती है बैसाक आमवश्या दोहजार तिज तिथी और सुमुहूर्त इस साल बैसाक आमवश्या 20 अपरेल को है आमवश्या तिथी 19 अपरेल 2023 को सुभाई 11 बचकर 25 मिनट से सुरू होगी और तिथी 20 अपरेल 2023 को सुभाई 9 बचकर 41 मिनट पर समाप्त होगी बैशाक आमवस्या का महत बैशाक आमवस्या एक महत पूर हिंदू तेवहार है जो बैशाक महिने में अप्रेल मई की आमवस्या की दिन पढ़ता है या हिंदू पोराडिक कथाओं में बहुत महत रखता है और भारत की विभिन हिस्सों में लोग इसे विभिन रीती रिवाज और परंपराओं के साथ मनाते हैं। और बैती जल में तिल प्रवाहित करें, ब्रत करें, अपनी पित्रों को तरपड करें और गरीबों को बस्तुएं दान करें ताकि आपके पूर्वजों को सांती और मुक्ती प्राप्त हो सकी